जब से पृति जिंटा पृतिक रोशन के घर के बाहर स्पॉट हुई हैं तब इसे क्रिश्वो को लेकर खबरे भी खूब गर्म हो गई हैं और अब साम्यारी क्रिश्वोर की नई नई बाते रोशन फामली से जड़े कुछ सोसस के मताबिक पुश्वोर की कहानी को बत के हिसाब से जदा रेलिवन बनाने की कोशिश की जा रही है कहा जा रहा है कि फिल्म के कहानी में करोना वाइरस का एंगल भी जोड़ा जा सकता है ताकि लोग फिल्म के कहानी से अच्छी तरह रेलेट कर सके जस करोना वारिस ने पूरी दुनिया को हिला कर रख दिया वो एक फैंडमिक तो है ही लेकिन राके इश रोशन के दिमाग में से लेकर एक जबदस फिल्म का प्लॉट भी घूम रहा है अगर आपको याद हो तो कृष्ट ली की कहानी भी एक जानलेवा वाइरस के इर्द गित घूमती थी फिल्म में काल यानिकी विवेक और व्रोई का किरदार पहले एक जानलेवा वाइरस बना कर इंसानों पर हमला करता है और बाद में वाइरस के खिलाफ एंटी डोट बेचने की साजिस रचता है हालकि कृष्ट और विज्ञानिक रोहित इस चाल का परदा फाश कर देते हैं और फिर कृष्ट अपनी शक्तियों का इस्तमाल करते हुए वाइरस और वाइरस को बनाने वाले डॉक्टर काल के खिलाफ लड़ता है कृष्ट त्री अपने यूनिक कानसेप्ट और विज्ञानिक की वज़े से काफे हिट रही थी और सबसे कमाल की बात तो ये थी कि कृष्ट वाइरस के हमले से करीब साथ साल पहली एक फिल्म साल 2013 में ही रिलीस हुई थी अब साथ साल बात कृष्ट वोर को लेकर सुख बुगाहट चल रही है तो चारों तरफ सच में एक वाइरस का कहर फैला हुआ है लहाजा फिल्म मेकर आके शौशन की दिमाग में इसी सब्जेक्ट को लेकर एक लेवल और आगे ले जाने का खयाल आने की बात कहीं जा रही है वैसे भी पोरोना ने देश से लेकर दुनिया तक में बहुत सारी चीज़े बदल दी है पोरोना का सर ना सिर्व लोगों की सोच पर बलके उनके डेली रूटीन, बिजनिस और रिष्टो पर भी काफी जादा पड़ा है जाही तोर पर जो वारिस इस तरह सब कुछ बदल दे वो एक बड़ा विलेन ही तो है और इस विलेन पर अगर महनत करके क्रिश सेरीज की फिल्म बनाई जाती है तो वो काफी इंट्रस्सिंग भी होगी क्रिश वोर के साथ बस एक प्रॉब्लम है और प्रॉब्लम ये है किसकी पुरानी कास प्रियांका चोपडा क्रिश और क्रिश थी में प्रियांका चोपडा एहम रोल में थी लेगना प्रियांका चोपडा तो शादी करके यूएस में सेटल हो चुकी है लेहाजा क्रिश वोर की कास्टिंग के लिए राकेश वोशन को कोई ना कोई नई प्लानिंग तो कर नहीं होगी